जनती हलना बतिया ये छोटू। इतना दर्द भरा है ये आरती का दिल से निकल रहा है। जननी न के कर लागल जिंदगी में हमारा नजर, पप्पा जीजा भई बा कसैया कल कई छोटू के मर्डर।
वर्ड है वो आरती का एक एक हकीकत बयां कर रहा है। हाँ, लेकिन ये गाना फेमस नहीं होगा क्योंकि इसमें चोली घाघरा और ढोली छील देने वाली बातें नहीं है। अगर आप सामने में आंख बंद करके इस गाना को सुनिएगा तो आपकी रोएं खड़ी हो जाएंगी, आपके आंख से आंसू गिर जाएगा, और अगर आप इंसानियत आपके अंदर है तो। किताबों में आपने लैला मजनू की कहानियां बहुत सुनी होगी और उसी तरह का एक कहानियां और उसी तरह का एक जीता जागता उदाहरण आज बिहार में देखने को मिल रहा है। बीते पंद्रह दिन पहले araria में छोटू नाम के लड़का का लड़की के घर वालों ने घर पे बुला के और पीट पीट के दरिंदगी से उसकी हत्या कर दी और लड़की आज उस लड़के के घर पे उस लड़के के परिवार के साथ खड़ी है। अपने परिवार को उस लड़की ने छोड़ दिया। उस लड़की ने ये तक कह दिया कि जीवन भर वो विधवा रहेगी। आज उसकी चर्चा पूरे बिहार में जोरों शोरों से चल रही है। सोशल मीडिया हो या बड़े बड़े न्यूज़ नेटवर्क टेलीविजन हो, सब पे आज आरती चारों तरफ अपने इस दरिया दिली के लिए और इस अपने प्रेम के लिए जानी जा रही है। वो लड़का लड़की सेम कास्ट का था, न जाने क्या कारण था जिसके वजह से उसके परिवार ने इस घटना को अंजाम दिया, इस दरिंदगी को अंजाम दिया और पूरे बिहार को एक गंदा सा धब्बा छोड़ दिया। araria जिले की ये घटना है, बीते पंद्रह दिन पहले की ये घटना है और आप लोग अच्छी तरह से उस घटना से वाकिफ होंगे। और हमारे साथ ये जो शख्स आपको दिख रहे होंगे, इन्होंने अपने सुर के बदौलत, अपने आवाज के बदौलत इस आरती छोटू की प्रेम कहानी को एक नया रंग दिया, एक नया खूबसूरती दिया और व्याख्या किया एक गाने में लेके। और उस गाने से दर्द पता चलेगा आपको कि आरती के ऊपर अभी क्या बीत रही है, किस तरह से छोटू को मारा गया, किस तरह से एक प्रेम को उसके पास से छीन लिया गया। उनके पास अभी हम लोग मौजूद हैं, हमें इनके बारे में पता चला, हम पहुंच चुके हैं, आपको इनसे रूबरू करवाएंगे, इनका वो गाना आपके सामने पेश करेंगे जिसको लेके अब ये हमारा फर्ज बनता है कि इनको पूरे बिहार में इनका चेहरा लोग पहचान ले। और इस तरह की घटना एक बार फिर से निंदनीय है और पता नहीं कब ये आपके शहर और आपके गांव में भी हो जाएगी। हम इनका परिचय लेते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
सबसे पहले satark bihar को हमारा तरफ से प्रणाम दिल से।
बहुत बहुत आभार आपका।
जी, मेरा नाम अमित अजूबा है। जी, आप हम छोटा मोटा एक सिंगर हैं, कुछ कुछ।
सबसे पहली बात तो छोटा कोई नहीं होता है, सब अपने अपने में बड़े कलाकार हैं और अपने हुनर में बड़े हैं।
नहीं, एक लेवल होता है किसी किसी को, वो लेवल अभी तक हमारे पास नहीं हुआ है, इसलिए जो है सब ठीक है, इसलिए जो है सब छोटा है।
जी जी, जल्द ही मिलेगा। और कहाँ के निवासी हुए आप?
जी, हम दरभंगा के हैं।
दरभंगा। ये जो बिहार में बीते पंद्रह दिन पहले ये आरती छोटू का प्रेम कहानी जो घटना हुआ, दरिंदगी हुआ, जिसको आज पूरा बिहार शर्मसार है, उसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये घटना बहुत दर्दनाक है, ठीक ना। इस तरह का समाज में घटना नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब आप जानते हैं कि जिस जो लड़का लड़की से प्यार करता है वो एक ही कास्ट का है, तो इसको आप जो है सो ये कर सकते थे, शादी करवा सकते थे।
और कास्ट का है या नहीं है, इस मॉडर्न युग में जहां लोग इतने आगे बढ़ चुके हैं कि अभी भी ये कास्ट को लेके किसी की अगर सेम कास्ट का नहीं भी है तो इस तरह का घटना करना क्या सही है?
देखिए, ये शहर में तो खैर इतना नहीं माना जाता, लेकिन गांव क्षेत्र में जो है सो इस कास्ट अभी भी पकड़ा हुआ है लोग, जो कि सेम कास्ट का था, लेकिन तब पर भी अब इंसान तो है, कब हैवान बन जाए।
और जबकि सेम कास्ट का ये था भी, अब न जाने इसमें प्रेम कहानी वो जो था वो लड़की के घर वालों को पसंद नहीं था, या हो सकता है कोई और कारण भी हो इसके पीछे छुपा हुआ जो अभी बाहर नहीं आ पाया। खैर छोड़िए, मेरा उस पर बोलना सही नहीं होगा। हम इनसे आपको ये रूबरू कराएंगे। इन्होंने एक गाना तैयार किया है आरती छोटू के प्रेम कहानी के ऊपर, और उस गाने को हम आपके सामने रखेंगे और इस कलाकार की हुनर को आपके सामने हम रखेंगे। आपके बारे में पता चला कि इस आरती छोटू के प्रेम कहानी के ऊपर आपने एक खूबसूरत सा गाना बनाया है।
जी जी, ये क्या है, ये जो गाना है ना, देखिए अगर आरती को इस चीज़ के बारे में पता नहीं चलता तो शायद यह चीज़ नहीं होता, लेकिन आरती तो इससे अनजान थी। तो इसी पे जो है सो आपको हम सुना रहे हैं कि जो हम्म, अरे जानती हलना बतिया ये छोटू, बुलती हलना तोरा अपन घर। कितना दर्द भरा है ये, आरती का दिल से निकल रहा है कि अरे जानती हलना बतिया ये छोटू, बुलती हलना तोरा अपन घर। पप्पा जीजा भाई बा कसैया, कल कई छोटू के मर्डर। पप्पा जीजा भाई बा कसैया, केल कई छोटू के मर्डर। आगे कहती है कि तोहरा बिना छोटू बोला कैसे जी, केकरा सहारा छोटू बोला न लीही। अरे जिंदगी में जननी न के कर, हम्म, अरे जननी न के कर लागल जिंदगी में हमारा नजर। जननी न के कर लागल जिंदगी में हमारा नजर। पापा जीजा भाई बा कसैया, कल कई छोटू के मर्डर। पापा जीजा भाई बा कसैया, कल कई छोटू के मर्डर। जी धन्यवाद।
इस गाने को बड़े-बड़े अगर टीवी चैनल पे चल जाए या बड़े-बड़े मीडिया चैनल पे चल जाए या बड़े-बड़े म्यूजिक चैनल पे चल जाए तो ना जाने बिहार में कितना तेजी से ये फैलेगा। और फैलता है, इससे भद्दा भद्दा चीज़ सब जो नहीं फैलना चाहिए वो फैलता है, लेकिन ज़रूरी है इन चीज़ों को दिखाना।
इस गाने में एक दर्द है जो आरती के ऊपर क्या बीत रही है। इस गाने में वो दर्द है जो आरती का दर्द बयां कर रहा है। इस गाने का जो वर्ड है वो आरती का एक एक हकीकत बयां कर रहा है। हाँ, लेकिन ये गाना फेमस नहीं होगा क्योंकि इसमें चोली घाघरा और ढोली छील देने वाली बातें नहीं है। शर्म आनी चाहिए बिहार के ऐसे लोगों को जो इस तरह के गाना को प्रमोट नहीं करते हैं। और बात यहाँ गाना की नहीं है, ये दो मिनट के गाना में ये आरती छोटू के प्रेम कहानी की जो घटना हुई, जो शर्मसार निंदाई घटना हुई, उस पूरी घटना को व्याख्या कर दिया गया इस दो मिनट के गाना में। और भले ही ये गाना दो मिनट का हो या पांच मिनट का हो, लेकिन इस दो मिनट के इस दर्द भरे गाने में आरती छोटू का ना जाने कितने दिनों का, दो साल का या दो हजार सालों का वो प्रेम कहानी कह ले, जो पूरा बिहार याद रखेगा, उसको बयां कर दिया गया इस दो मिनट के गाना में। आप लोगों से बस इतना ही विनती करना चाहेंगे कि इस चीज को प्रमोट कीजिए और पूरे बिहार में फैलाइए। और इस घटना के बारे में क्या ही कहा जाए, जितना शर्मसार कर देने वाली ये घटना है उतना कहना भी कम है। हम इनका तहे दिल से धन्यवाद करना चाहेंगे जो ये दो मिनट के गाना में इस पूरे प्रेम कहानी को व्याख्या कर दिए, इस पूरे प्रेम कहानी में आरती के ऊपर जो क्या दर्द बीता उसको बता दिए। जितने भी मेरे पत्रकार बंधु इस वीडियो को देख रहे हैं, आशा करेंगे कि आप इस जगह पे पहुंचे, इनसे कांटेक्ट करें और इनको पूरे बिहार में इनका चेहरा लोग पहचान ले, क्योंकि ये छोटे से कलाकार आप देख सकते हैं किस तरह की जगह है, किस कोई बड़ा सा ये स्टूडियो नहीं है, कोई बड़ा सा सेटअप नहीं है, वहाँ पे हम लोग मौजूद हैं, लेकिन इन चीज़ों को दिखाने की ज़रूरत है। खैर, इस घटना की जितनी निंदा कर ली जाए उतनी कम है और इनकी जितनी प्रशंसा कर ली जाए उतनी कम है कि इस दो मिनट के गाना में खुद से तैयार करके इस प्रेम कहानी को व्याख्या कर दिए। अगर आप सामने में आंख बंद करके इस गाना को सुनिएगा तो आपकी रोएं खड़ी हो जाएंगी, आपके आंख से आंसू गिर जाएगा, और अगर आप इंसानियत आपके अंदर है तो। बस उम्मीद करेंगे दोस्तों आप लोगों से कि इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिएगा और इसके बारे में आपका क्या सोचना है, ये गाना आपको कैसा लगा, ये कलाकार आपको कैसे लग रहे हैं, कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। तब तक के लिए सतर्क बिहार के लिए कैमरा पर्सन प्रतीक परमार के साथ Yuvraj Chouhan की रिपोर्ट। जय हिंद।